जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। तो प्यारे बच्चों, इस बार आपका Weekly Test जनवरी के प्रथम सप्ताह में लिया जाएगा। तो इस बार आपके Weekly Test में सामाजिक विज्ञान और Sanskrit के प्रश्न होने वाले हैं। Sanskrit में एकादश पाठ jharkhand प्रांतस्य पर्वत मंडा, इससे आपके प्रश्न बनेंगे। तो यदि हमें इस पाठ के बारे में सब कुछ पता हो, इस पाठ का अर्थ, प्रश्न उत्तर और सभी कुछ इसमें पता हो, तो हमें इस पाठ के अंतर्गत जितने भी प्रश्न आएंगे उसमें हम सभी प्रश्नों को हल करेंगे। और इस बार अगर आपके पाठ में 100% वाले नंबर लाने हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम इस पाठ की बारीकियों को समझ लेंगे, इस पाठ के हिंदी अर्थ को समझेंगे। उसके बाद इसके आगे की वीडियो में आपको इसके हिं-, इसके क्वेश्चन आंसर और इसके आगे की वीडियो में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है बच्चा। तो आपके पास अभी पर्याप्त समय है, साल की तैयारी कीजिए एक नए अंदाज में, नए तरीके के और नए विश्वास के साथ, ठीक है। यदि आपने अभी तक भारतवर्ष Classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पाठ का नाम है jharkhand प्रांतस्य पर्व मंडा। तो पाठ इस प्रकार प्रारंभ होती है। अस्माकं jharkhand प्रदेशे एकं महत्वपूर्णं पर्व मंडा इति अस्ति। इसका अर्थ यह हुआ कि अस्माकं हमारे jharkhand प्रदेश का एक महत्वपूर्ण पर्व मंडा है, ठीक है। कई जगह यह पर्व मनाया जाता है। अस्मिन् पर्वाणि जना विविध रूपे शिवम आराधयन्ति। इस पर्व में लोग विविध रूप में, भिन्न भिन्न रूप में शिव जी की आराधना करते हैं, ठीक है। शिव जी जिन्हें हम लोग अनेक नामों से पुकारते हैं, हम लोग उन्हें महादेव बोलते हैं, है ना, भोलेनाथ बोलते हैं। तो उन्हें हम लोग अलग-अलग रूप में उनकी पूजा करते हैं। मंडा इति उत्सवा वैशाख मास शुक्ल पक्षस्य तृतीयात् प्रारंभते। यह जो पर्व है मंडा का पर्व, यह वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि से प्रारंभ होता है। चतुर्दिवसीय पर्यन्तरम एनम उत्सवम jharkhand प्रदेशस्य जन जनजातीय सदानां च समान रूपेण मिलित्वा आयोजन्ति। अब यह वैशाख मास के शुक्ल पक्ष के तृतीया तिथि से प्रारंभ हो रहा है और यह पर्व चार दिनों तक चलता है, ठीक है। चार दिनों तक चलने वाला यह पर्व झारखंड प्रदेश की जनजातीय और समान रूप से मूल निवासी के द्वारा यह मनाया जाता है। ठीक है, मंडा इति पर्वान पूर्व झारखंड वासीनां स्वगृहाणि स्वच्छं कुर्वन्ति, नूतनानि वस्त्राणि क्रीणन्ति च। मंडा पर्व के पहले झारखंड के निवासी अपने घर को साफ रखते हैं। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है स्वगृहन यानी अपने घर को स्वच्छम साफ रखते हैं, और नूतनानी, नूतनानी यानी नए नए, वस्त्रानी यानी कपड़े, क्रियंती धारण करते हैं। अस्मिन् उत्सवे प्रत्येक गृहस्य एकः पुरुष सदस्यस्य वर्ती भवति। और इस पर्व में प्रत्येक घर से एक पुरुष यहाँ पे वर्ती भवति यानी एक पुरुष इसमें भाग लेता है। ठीक है, सा भगता इति कथ्यते, और उस पुरुष को भगता कहते हैं। ठीक है, जो पुरुष इस पर्व में भाग लेता है उसे हम भगता कहते हैं। तस्य माता भगिनी वा अपि उपवासम करोति सा सोखताइन इति कथ्यते। और उसकी माँ या बहन जो यह व्रत करता है उसे सोखतेन कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है सोखताइन या फिर सोखतेन कहते हैं। रात्रो जागरणम भवति, रात में जागरण होता है। भक्ता जागरण रात्रो नदी जले स्नात्वा धूप धूनस्य उपरि अधोमुखी भूत्वा दोलंती। और भक्ता जो होते हैं वे नदी के जल में स्नान करके नहाकर धूप और धुआं के ऊपर, धूप और धुआं के जो ऊपर मुंह को नीचे करके झूलते हैं, ऐसा क्रिया धुआंसी इति कथ्यते, और इस क्रिया को धुआंसी कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे पिक्चर मिल जाएगा आपको, देख सकते हो, यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। और आगे में लिखा हुआ है तक्त दुग्धेशु आंगेशु ते नग्न पदनानम चलंती। और उसके बाद वे जलते हुए अंगारों पे नंगे पैर चलते हैं। नग्न पादे आंग्रेशु चालंस क्रिया फूल खुंदी इति कथ्यते। और जो यह क्रिया जिस पर नंगे पांव वे कूद कर आग में से पार होते हैं उसे फूल खुदी कहते हैं। पार्श्वे स्थिते शिव मंदिरे जलाभिषेकम कुर्वन्ति। और उसके बाद निकट के स्थित शिव मंदिर में जल अभिषेक करते हैं। अर्धरात्रो छऊ नृत्यस्य आयोजनम भवति। और आधी रात को छऊ नृत्य आयोजन होता है। अस्मिन् अनुष्ठाने नर्तका मुख मुखावरणं कृत्वा नृत्यति और इसमें नाचने वाले मुख को धधार कर नाचते हैं। नृत्य ते रामायणस्य महाभारतस्य वा कथा दर्शति और इस नृत्य में रामायण और महाभारत की कथा भी दिखाई जाती है। पर्वणः द्वितीय दिवसे सर्वे भगता चक्रदोलायाम दोलयति और इसके द्वितीय दिन में जो भगत होते हैं वो चक्र दोलया, जो चक्र झूला होता है उसमें वे सभी झूलते हैं। दोलन कर्मे पुष्पानि वर्षति, झूलने के दौरान पुष्पों की वर्षा कराते हैं। जना तानी पुष्पानि चिन्वन्ति और लोग उन फूलों को पसंद करते हैं, चुनते हैं। मान्यता अस्ति यत तानि पुष्पाणि धन वृद्धिं कुर्वन्ति, ऐसी मान्यता है कि यह जो पुष्प है वो उनके धन में वृद्धि करती है। यावात भक्ता दोलंती तावात तेषां मातर भगिन्यः चा शिवम आनंदी। यहाँ पे भक्ता झूला झूलते हैं, वहीं पे उनकी माता बहन शिव जी की पूजा करती है। मंडा मेलकम झारखंडे अतीव प्रसिद्ध मेलकम मान्यते। यह जो मेला है, मांडा का मेला है, वो झारखंड का बहुत प्रसिद्ध मेला माना जाता है। अस्मिन् सम्मिलितेषु सहस्त्र जना आगच्छन्ति। यहाँ पे लिखा हुआ है सहस्त्र, इसका मतलब होता है हजारों। इस मेले में शामिल होने के लिए हजारों लोग आते हैं। ठीक है, आगे लिखा हुआ है बच्चा, परंपर पारंपरिक अनुष्ठान सह मांडोत्सवस्य समापन भवति। और पारंपरिक अनुष्ठान में शामिल होने के लिए मंडप अनुष्ठान सह मंडप समापन भवति। उसके बाद यह पर्व समाप्त होता है। अस्मिन् अनुष्ठाने शिव भक्ति पूर्णास्थात्यम परिचय ददति। और इस आस्था ने शिव भक्ति की पूर्ण आस्था का परिचय देती है। सर्वेषां गृहेषु नूतन व्यंजनानि पच्यन्ते और इसके दौरान सभी के घर में नए नए व्यंजन बनते हैं। मांडा इति पर्वस्य त्यागस्य तपसा आस्थाया विश्वासस्य सा परिचायक अस्ति। यह जो मांडा का पर्व है यह त्याग का, तप का, आस्था का, विश्वास का परिचय देती है। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है शिवस्याध्यानम यस्मिन् श्रद्धाया त्यागपूर्वकम विश्वासोपयगम तन्मांडा इति कथ्यते। ठीक है, यह यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इस पाठ में हमने मांडा पर्व के बारे में अच्छे से जाना। आगे की वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर को भी जानने वाले हैं। आप इसके पदानी बोधत यानी इसके Sanskrit के हिंदी अर्थ को जरूर पढ़िएगा। जैसे अस्माकम का मतलब हमारे, जनजाति का मतलब जनजाति या आदिवासी, सदाना का मतलब गैर आदिवासी। देखिए अब हमारा तरीका थोड़ा अलग होने वाला है। हम सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को नहीं करने वाले हैं, हमें उस अर्जुन की तरह बनना है जो सिर्फ युद्ध में तीर चलाने को सीख कर ना जाए, बल्कि तीर युद्ध की सभी नीतियों से परिपूर्ण हो, ताकि प्रश्न कहीं से आए हमारा कोई भी प्रश्न छूटने ना पाए। ठीक है, तो आगे की वीडियो को लिए आप सभी यहाँ पे नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कीजिएगा। और हाँ, हमारे टेलीग्राम ग्रुप को आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे सारे इंपॉर्टेंस नोटिफिकेशन और पीडीएफ वगैरह मिलते रहती है। Thank you बच्चा।